रेलवे के एक ऐसे ही कर्मचारी हैं श्री टीकुमारन टीकुमारन भारती रेल के कर्मचारी हैं और चेन नई दिविजन में पॉइंट्समेन के रूप में कारे करते हैं एक दिन जब वे अपने इलाके के रेलवे ट्रैक पर काम कर रहे थे तो अचानक उनके पैरों के पास एक सांप आ गया जब उनकी नदर सांप के ओर गई तो उनके मन में एक स्वभाविक साट डर बैट गया लेकिन जैसे ही रेलवे ट्रैक पर आती रेलगाडी की और देखा तो उनकी आँखों के आगे हजारों की संख्या में सफर करते यापनी दिखाई दिने लेकिन उनके अंदर दिल और दिमाग की लड़ाई चल रही थी वे सोचने लगे कि सांप के काटने से तो अकेले उनकी जान जाएगी लेकिन रेलगाडी में बैठे उन हसारों लोगों की जान पच जाएगी जो किसी न किसी काम से अपने घरों से निकले हैं या कहीं अपनों से मिलने जा रहे हैं उनका दिमाग केह रहा था कि थोड़ी देर के लिए यहाँ से हट जाओ लेकिन उनका दिल केह रहा था कि बिना डरी अपने काम को अंजाम देना ही सबसे बड़ी पूजा है आखिरकार उन्होंने अपने दिल की सुनी और श्री टीकुमारन बिनाटर अपनी ड्यूटी पर जमे रहे रेल गाड़ी के नजदी गाने की आवाद सुनकर साथ तो अपने आप भाग दिया और इधर श्री टीकुमारन हजारों यात्मियों को उनके गंतव्य तक पहुचाने में अपनी भूमिकानी भा रहे थी श्री टीकुमारन तो सिर्फ एक उदहारण है भारती रेल में ऐसे कई पॉइंट्समैन है जो आज बखू भी अपनी भूमिकानी भा रहे है